हेलो दोस्तों, नमस्कार। Santoshi ias में आप सभी का एक बार फिर स्वागत है। आज यहाँ पर आपके दो टॉपिक कवर होने वाले हैं, जनजातियाँ और आपका भाषाएं। ठीक है, सुबह हमने इससे पहले हमने कवर कर दिया था क्लाइमेट और सॉइल। ठीक है, उसको जाके देख लीजिएगा। यहाँ पर आपका ये टॉपिक पूरा पूरी तरह से हम क्लियर कर देंगे विद मैप के साथ। हर एक मैप दिखाएंगे कहाँ पर कौन सी जनजातियाँ आपकी पाई जाती हैं। ठीक है, आज के बाद आपको इससे कोई भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। ठीक है, और जो भी क्वेश्चन आपके पेपर में आए हुए हैं उन्हीं सबको क्वेश्चन को ले लिया गया है। ठीक है, डिटेल में हम बताने वाले हैं विथ मैप के साथ। ठीक है, आप कहीं भी देखेंगे इस तरह से आपको Pdf बना के नहीं पढ़ाया जाता होगा घटना चक्र को। ये पूरा घटना चक्र ही है, हम उसको एक डायग्राम के फॉर्म में एक उसमें पी वो ऐड कर देते हैं मैप, ताकि आपको समझने में आसानी हो सके, काफ़ी अच्छे से आप समझ सके। इस Pdf को फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर लीजिए। Telegram का चैनल दिया गया है, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से यहाँ आप डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पर लैंग्वेज के जो भी क्वेश्चन बने, ज़्यादा लैंग्वेज के क्वेश्चन नहीं बने हैं, लेकिन जो भी बने 2021 में एक लैंग्वेज का क्वेश्चन बन गया था आपके आर ओ ए आर ओ में। ठीक है, तो इसीलिए यहाँ पर जितने भी कंटेंट होंगे वो पूरे जेन्युइन कंटेंट आते हैं। थोड़े से टफ रहते हैं, जो भी मैं कंटेंट पढ़ाता हूँ थोड़ा सा टफ रहता है, लेकिन ये पेपर में आने वाले कंटेंट होते हैं। ये मैं दिखाता भी हूँ, देखिए वहाँ यहाँ पर आया हुआ है। ठीक है, तो चलते हैं। मैं पूरी तरह से कोशिश कर रहा हूँ इसी मंथ में आपका world geography ख़त्म हो जाए। ठीक है, आज 24 तारीख हो गया, ये हम अब दो एक दो लेक्चर और बचा होगा world geography का। उसमें एक जो आगे वाला आने वाला लेक्चर है आर्थिक भूगोल का, उसमें मैं लेटेस्ट डाटा लेकर आना आने वाला हूँ। जो मिनरल का लेटेस्ट डाटा होगा उसमें थोड़ा सा समय लगेगा, आज या कल या परसों में आपका आ जाएगा। ठीक है, वो वो पूरा वीडियो आप ज़रूर देखिएगा, उसमें पूरे वर्ल्ड का जो मिनरल्स हैं उनके लेटेस्ट डाटा, उसको ढूंढने में प्रॉब्लम हो रही है तो मैं ढूंढ के ही लाता हूँ। ठीक है, तो आप सबको क्या करेंगे, सिर्फ प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लिया करिए, ताकि हमारा थोड़ा सा मोटिवेशन बना रहे। सब कुछ हम आपको फ्री ऑफ कॉस्ट ही प्रोवाइड करते हैं। ठीक है, तो चलते हैं यहाँ पर देखते हैं क्या कह रहा है, जनजातीय या प्रजातीय जिनको आप कहते हैं। अब देखिए यहाँ पर एक होता है मूलाधार की स्टोन जातियाँ। क्या होता है, मूलाधार की स्टोन जातियाँ। ये जो जनजातियाँ होती है ये पाइनियर होती है। पाइनियर मतलब ये प्राथमिक जातियाँ होती हैं। सामुदायिक जीवन, सामुदायिक जीवन ही इनका जीवन शैली होता है। ठीक है, मतलब कोई भी जनजातियाँ आप देख, कोई भी ट्राइब्स देख लीजिए, जो होते हैं वो समुदाय में रहना पसंद करते हैं। आप ऐसे बहुत कम ही जनजातियों को देखेंगे जो विदाउट समुदाय में, क्योंकि वो, वो अपने ही समुदाय में रहना पसंद करते हैं। जैसे आजकल की क्या जनरेशन है, एक बिल्डिंग के ऊपर कोई रह रहा है, नीचे बिल्डिंग के नीचे कोई रह रहा है, उसको पता है नहीं, एक साल बीत जाता है, कभी कोई दुर्घटना हो जाती है तो भले आके मिल लेते हैं, मतलब भूकंप आ गया तो आके नीचे खड़े हो जाते हैं फ्लैट के नीचे, ठीक है, वो मिल लेते हैं। इससे पहले वो कभी मिले ही नहीं होते कि ये मेरे ही फ्लैट में रहते हैं, ठीक है, ऐसी ही आज की स्थिति है। लेकिन जो जनजातियों की स्थिति है, आज भी वो समुदाय में रहना पसंद करते हैं। तो ये ऐसे स्टेटमेंट बन सकता है कि जनजातियाँ जो होती हैं वो सामुदायिक जीवन व्यतीत करती हैं, तो हाँ उनका जीवन शैली जो होता है सामुदायिक होता है आज भी, ठीक है। अब देखिए खाना बदोश जनजातियाँ ये क्या होती है, ठीक है, अभी थोड़ा सा जनजातियों के बारे में हम थोड़ा सा पढ़ेंगे, इसके बाद हम बताएंगे कौन कौन सी जनजातियाँ हैं। अब देखिए खाना बदोश जो जनजातियाँ होती है ये क्या होती हैं, ये पशुओं के चारे एवं भोजन की तलाश में जगह जगह भटकना। अब देखिए यहाँ पर क्या होता है, जैसे खाना बदोश जनजातियाँ जो होती हैं हमेशा एक जगह से दूसरे जगह जाते हैं। अब देखिए कैसे होता है ये, देखिए जैसे क्या होता है, मान लीजिए हम पहले दो एग्जाम्पल लेते हैं। एक एग्जाम्पल में जो जहाँ पर गर्मी ज़्यादा पड़ती है वहाँ का एग्जाम्पल लेते हैं, एक जहाँ पर ठंडी ज़्यादा पड़ती है वहाँ का। मान लीजिए एक पहाड़ी एरिया है, ठीक है, मान लीजिए जम्मू कश्मीर का वो एरिया है, ठीक है, वो पहाड़ है। अब जैसे जहाँ जब वहाँ पर ठंडी नहीं पड़ती तो यहाँ पर क्या होता है, घास काफ़ी जम जाती है। तो क्या होता है, ये जो यहाँ पर जो tribes रहते हैं या यहाँ पर रहने वाले लोग रहते हैं, ये अपने पशुओं को ले जाते हैं यहाँ पर चारागाह के लिए। तो यहाँ पर घास जमी है, थोड़ा सा गर्म वाला माहौल रहेगा, ठीक है, मतलब वहाँ पर जैसे मई जून ये सब, तो क्या हो यहाँ घास जमी रहती है, ये अपने पशुओं को चारा खिलाने लेके जाते हैं। लेकिन अगर यही दिसंबर जनवरी ये महीना आ जाता है तो यहाँ पर पूरा बर्फ़ जमा हो जाता है। तो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ से जो भी लोग यहाँ रहते हैं ये नीचे प्रवास कर लेते हैं। तो यही होता। अब ये तो मैं ठंडी वाला एरिया बता दिया, ऐसे गर्मी वाला एरिया में जैसे गर्म वाले क्षेत्रों में अब अगर आप बात करते हैं राजस्थान के एरिया में, तो जब एकदम गर्म पड़ती है, गर्मी पड़ती है, बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ती है, वहाँ पर जो पानी जब सूख जाते हैं, मतलब रेगिस्तान के अंदर के एकदम एरिया में पानी यहाँ सूख जाता है, तो क्या होता है, यहाँ से लोग अपने पशुओं को और खुद, अब ऐसा नहीं कि पशु को वहीं छोड़ देंगे और खुद वहाँ से निकल लेंगे, पशुओं को भी लेकर और खुद लेकर ये इस साइड एरिया में, मान लीजिए ये प्यारा अपना प्यारा भारत है ये है, ठीक है, तो इस साइड एरिया में आ जाते हैं, ठीक है, ये इस साइड में मतलब थोड़ा सा पूरब की तरफ आ जाते हैं। क्यों? क्योंकि उस साइड में ज़्यादा गर्मी पड़ती, हीट ज़्यादा पड़ती है, ताकि जो जो कि जो पानी होता पूरी तरह से सूख जाता और पानी ही पूरी तरह से ज़िंदगी, अगर किसी चीज़ को चलने के लिए मेन पानी ही होता है, तो जब पानी ही नहीं रहेगा तो वहाँ रह के क्या करेंगे, ठीक है। तो सब कुछ लेकर अपने पशुओं को सब कुछ लेकर चले आते हैं इस साइड, ठीक है। तो मतलब जहाँ पर पानी होता है वहाँ चले जाते हैं, मेनली कहने का ये मतलब है। तो यही होता है पशुओं के चारा एवं भोजन की तलाश में जगह जगह भटकना। उस पर क्लाइमेट फैक्टर भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर क्लाइमेट फैक्टर इंपॉर्टेंट ना होता तो जहाँ पर वहाँ पर अगर उनको चाहे ठंडे एरिया में चाहे गर्म एरिया में जो कुछ मिल रहा वहीं रहते, लेकिन क्लाइमेट बहुत फैक्टर करता है इनके खाना बदोश जनजातियों में, ठीक है। आप हमेशा मेंस में ये भी लिख सकते हैं कि क्लाइमेट बहुत ज़्यादा फैक्टर करता है ये जो खाना बदोश जनजातियाँ बनती पाई जाती हैं, ठीक है। अब देखिए यही झारखंड पीसीएस में क्वेश्चन आ गया था कि सर्वाधिक संकेंद्रण कहाँ पर होता है खाना बदोश जनजातियों का, तो सबसे ज़्यादा कहाँ पे होता है? शुष्क क्षेत्रों में, चाहे वो शुष्क ठंडा क्षेत्र हो चाहे वो शुष्क गर्म क्षेत्र हो, दोनों जगह शुष्क ही होगा। जहाँ पर बारिश मतलब नाम मात्र की होगी, धूप नाम मात्र का होगा, तो ऐसे एरिया में क्या होता है, ये खाना बदोश जनजातियाँ ज़्यादा पाई जाती हैं, ठीक है। अब देखिए लगभग सभी क्षेत्रों में इनकी उपलब्धता होती है, हमने कहा चाहे वो ठंडी एरिया हो चाहे गर्म एरिया हो, हर जगह ये पाए जाते हैं। तो खाना बदोश अगर जनजाति पूछे तो ये खाने की तलाश में चाहे अपने लिए चाहे पशुओं के लिए इधर उधर भटकते रहते हैं, ठीक है। तो ये अब देखिए ऋतु प्रवास, ऋतु प्रवास और खाना खाना बदोश लगभग सेम ही होता है। देखिए जब किसी मौसम में लोग एक स्थान छोड़कर दूसरे अनुकूल स्थान पर रहने लगते हैं तथा मौसम बदलते ही पुनः उसी स्थान पर वापस आकर रहने लगते हैं, ठीक है। जो आए देखिए पशुओं के चारे और भोजन की तलाश में जगह जगह बहु खाना बदोश, अब ये ऋतु प्रवास भी इसी से मिलता जुलता है जो, ठीक है। क्या होता है ये देखिए, जितना अगर पूरा आप पढ़ लेंगे तो इतना ही है ऋतु प्रवास। जब मौसम किसी मौसम में एक स्थान से छोड़कर लोग दूसरे स्थान पर रहने लगते हैं तथा मौसम बदलते ही पुनः उसी स्थान पर आकर रहने लगते हैं। जैसे अभी हमने एग्जाम्पल बताया कि क्या बताया कि जैसे जहाँ ठंडे पड़ती है वहाँ चारागाह की कमी हो जाती है, फिर वहाँ से नीचे आ जाते हैं, या रेगिस्तान के एरिया में जहाँ पानी कमी हो जाती है फिर उधर आ जाते हैं, जब बारिश हो जाती है पानी थोड़ा सा हो जाता है फिर वहीं पर चले जाते हैं। तो यही ऋतु प्रवास होता है, ठीक है। ऋतु प्रवास कोई पूछे तो यही होता है, ठीक है, याद रखेंगे। अब देखिए ये क्वेश्चन आईएएस उन्नीस सौ चौरानवे में आया था कि पृथ्वी के तल पर प्रथम पक्षी का प्रादुर्भाव कब हुआ था, तो पंद्रह करोड़ वर्ष पूर्व माना जाता है पृथ्वी के तल पर पच्छम प्रथम पक्षी का प्रादुर्भाव। तो ऐसे क्वेश्चन टफ हो जाते हैं, ठीक है, ये फैक्ट वाला क्वेश्चन है, ठीक है। अब देखते हैं, अब हम आते हैं अपनी जनजातियों, मतलब जो जो जनजातियाँ पाई जाती हैं, मेनली जो जनजातियाँ पाई जाती हैं उनके बारे में देखते हैं। पहले हम किसको देखेंगे, विषुवत रेखीय क्षेत्रों में जो पिग्मी जनजाति है, सबसे इंपॉर्टेंट जनजातियाँ है पिग्मी, पिग्मी जनजातियाँ, ठीक है। अब देखिए इसमें क्या है, देखिए विषुवत रेखीय अफ्रीका के कांगो बेसिन में, आप अगर पूरा मैप इंडिया का देखते हैं, ठीक है, मैप यहाँ पर है कि नहीं मैप, ठीक है, चलते हैं मैप वहाँ पर हम दिखा, मैप यहाँ पर पूरा इंडिया वर्ल्ड का तो नहीं लाए हैं, ये वाला एरिया, ठीक है, ये वाला अगर हम एरिया देखते हैं, ये वाला, ठीक, ये वाला एरिया आपको दिख रहा होगा, ये इक्वेटर इधर ही से पास हो रहा है। तो जो पिग्मी जनजातियाँ होती हैं मेनली यहीं पर संकेत, मतलब कांगो जो बेसिन क्षेत्र होता है, ये आपके बीपीएससी में तीन बार क्वेश्चन पूछा गया है। पहले मैं क्वेश्चन भी दिखा देता हूँ कहाँ पर पूछा गया है, ठीक है। ये देखिए बीपीएससी पेपर में 2001 में पूछा गया था, सत्तानवे में पूछा गया था, 2000 में, मतलब लगभग एक पूछ लिया गया था, ठीक है, मतलब म-, म-, साल में भी, ठीक है। तो याद रखिएगा, तो एक में सत्तानवे, 2000 में ये क्वेश्चन पूछा गया है, तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है बीपीएससी के लिए। विषुवत रेखीय अफ्रीकी कांगो बेसिन में वर्षा वनों में निवास करने वाली जनजातियां होती है। तो कांगो बेसिन का जो मैदान होता है, जो सदाबहार वन होता है, विषुवत रेखीय वन जहाँ पाई जाती है, वहीं पर ये क्या है, निवास करती हैं पिग्मी जनजातियाँ। अब ये क्या होते हैं, मुख्य मुख्यतः शिकारी और संग्राहक होती हैं। पिग्मी जो जनजातियाँ होती है क्या होती है, मुख्यतः ये इनका शिकार ही इनका मेन पेशा होता है। मोंगुलस क्या होता है, पेड़ों पर बनाई गई झोपड़ियाँ, मतलब निवास स्थान है। क्या होता है, ये पेड़ों पर बने होते हैं, ठीक है। इनकी झोपड़ियाँ जो होती हैं पेड़ों पर, मैं मैप नहीं ला पाया, उसका फिगर नहीं ला पाया, ठीक है, मुझे याद ही नहीं था, ठीक है। तो आप एक बार सर्च कर लीजिएगा गूगल में ता, ताकि याद आ जाए, ठीक है। मैं कई फिगर ऐसे ला ही देता हूँ, लेकिन इसका थोड़ा सा मुझे याद नहीं था, नहीं तो मैं इसका भी फिगर ला देता, ठीक है। अब देखिए मोंगुलोस क्या होता है, मान लीजिए मैं थोड़ा सा बना ही देता हूँ। ये देखिए, ये मान लीजिए आपका पेड़ है, ठीक है, पेड़ सही बन नहीं पाएगा, ये देखिए ये पेड़ है, ठीक है। अब इस पेड़ में, इसी पेड़ पर ये झोपड़ियाँ बनाते हैं, ठीक है, इसी पेड़ पर झोपड़ियाँ बना के, इसी पर मान लीजिए टहनी निकलेंगे, इसी पे झोपड़ियाँ बनाते हैं, तो उसको क्या कहते हैं, मोंगुलस कहते हैं। मोंगुलस ऐसे पेपर में दे सकता है, मोंगुलस क्या है, किस क्षेत्र से रिलेटेड है, तो आप बताएंगे जो पिग्मी जनजातियाँ होती हैं, पेड़ों पर बनाई गई झोपड़ियाँ जो होती है उसको मोंगुलस कहते हैं। क्या कहते हैं, मोंगुलस कहते हैं। अगर मैं आपसे पूछूं मोंगुलस, अभी कई वर्ड बताऊंगा मैं इसी में, इसी वर्ड से ही कई क्वेश्चन पूछे गए हैं, जैसे मोंगुलस हुआ, क्राल हुआ, ये सब आपके पेपर में आ सकता है। तो मोंगुलस क्या होता है, पिग्मी के द्वारा बनाई गई पेड़ों पर झोपड़ियाँ मोंगुलस कहलाता, वहीं पर वे रहते हैं। काले रंग और नाटे कद के निग्रोटो प्रजाति के हैं। तो आपके अगर आपसे अगर पूछे कि पिग्मी किस प्रजाति के हैं, कई प्रजातियां होती है, जैसे निग्रोटो होती है, मंगोलाइड होती है, कोसिसस होती, होती है, ये सब प्रजातियाँ होती हैं। तो कौन सी, ये किस प्रजाति के हैं? निग्रेटो प्रजाति के पिग्मी होते हैं, ठीक है। अब देखिए ये क्वेश्चन आरएएस राजस्थान पीसीएस में आया था कि महाद्वीप का मा-, महाद्वीप का मानव जाति का जन्म स्थल कहलाता है, तो वह कौन सा महाद्वीप है जिसमें मानव जाति का जन्म स्थल कहलाता है? ये क्वेश्चन है, ठीक है। महाद्वीप जो मानव का यहाँ जो होना चाहिए, जो जो मानव जाति का जन्म स्थल कहलाता है, तो वो क्या है? अफ्रीका महाद्वीप। यहीं पर सबसे पहले मानव का प्रादुर्भाव हुआ, ठीक है। सबसे पहले कहाँ हुआ? अफ्रीका महाद्वीप में। अब देखिए वर्तमान में काकेशियाई प्रजाति, ठीक है, जो अभी हम बता रहे थे कि निग्रोटो, मंगोलॉइड और ये काकेशियाई प्रजाति की संख्या विश्व में सबसे अधिक है। किसकी प्रजाति की संख्या? काकेशियाई। ये क्वेश्चन पूछा गया था कि वर्तमान में किस प्रजाति की संख्या सबसे अधिक है, तो वर्तमान में काकेशियाई प्रजाति की संख्या सबसे अधिक है। यहाँ पर जो भी वर्ड लिखा गया है हर एक क्वेश्चन के फॉर्म में रहता है, चाहे वो बीपीएससी में आया हुआ हो, चाहे आरओ आरओ में आया हुआ हो, चाहे लोअर पीसीएस में, चाहे उत्तराखंड पीसीएस में, मतलब जो आपके घटना चक्र में जहाँ जहाँ भी क्वेश्चन आया रहता है। आईएएस का मैं क्वेश्चन नहीं छोड़ता, आईएएस के क्वेश्चन सब कुछ मैं ले लेता हूँ, ठीक है। तो याद रखिएगा, ठीक है, यहाँ पर सभी कुछ इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। आप सब प्लीज़ इस वीडियो को शेयर कर दिया करिए, दोस्तों में लाइक कर दिया करिए, क्योंकि अगर मैं वैसे ही आपको घटना चक्र पढ़ाना होता तो मैं आपको घटना चक्र दो दिन में पूरी घटना चक्र ख़त्म कर सकता था, ठीक है। लेकिन इसको आप handwritten notes में लिखना, फिर इस मैप को ढूंढना, हर एक मैप को लगाना, ठीक है, कौन सी जनजाति हो, देखिए जूलू यहाँ पर, ये इस मैप को ढूंढने में हमको कम से कम पंद्रह मिनट लगा था, ठीक है। तो ये देखना पड़ता है कि कहाँ पर वो जूलू लिखा गया है, कहाँ पर वो मैप मैप है, ठीक है। तो ऐसे मैप को ढूंढना थोड़ा सा समय लगता है, इसीलिए मैं कहता हूँ प्लीज़ आप मोटिवेशन मेरा बनाए रखने के लिए लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दिया करिए। अब देखिए मसाई, अभी हम क्या पढ़ लिए, ये पिग्मी, पिग्मी में क्या पढ़े, कांगो बेसिन में, और मोंगुलस याद रख लीजिएगा, बस यही दोनों चीज़ याद रख लीजिएगा। और शिकारी होते हैं और इससे ज़्यादा इनसे इसमें क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। और काकेशियाई सबसे ज़्यादा ये प्रजाति होती हैं, ठीक है, चाहे मंगोलाइड की बात करें, निग्रोटो की बात करें, सबसे ज़्यादा इसमें होती हैं, काकेशियाई में, इसमें कम होते हैं, ठीक है। अब देखिए निग्रोटो में बहुत ज़्यादा होते हैं, लेकिन इसके कंपेयर में उतना नहीं होता। अब देखिए मसाई क्या होता है, मसाई पूर्वी अफ्रीका के केन्या, उत्तरी तंजानिया और पूर्वी युगांडा के पठारी में रहने वाले रहना, ठीक है, ये मसाई जनजाति पाई जाती है। तो मसाई में एक ही क्वेश्चन ज़्यादा पूछा जाता है, कहाँ पर ये, तो केन्या में, ठीक है। नैरोबी कहाँ है, केन्या में, ठीक है, मतलब नैरोबी भी केन्या में, वहीं पर मुख्यालय भी है आईयूसीएन का, ठीक है। किसका, आईयूसीएन, आईयूसीएन का मुख्यालय कहाँ है, केन्या के नैरोबी में, ठीक है। तो यहीं पर मैं कौन सी जनजाति पाई जाती है, केन्या, वो केन्या में मसाई जनजाति पाई जाती है। तंजानिया में, मतलब जो आपका ये एरिया दिखता है, इस वाला एरिया में, यहाँ पर एरिया, ठीक है, तंजानिया हुआ, केन्या हुआ, इस एरिया में पाई जाती है, ठीक है।
अब देखिए मसाई क्या होती है, घुमक्कड़ होती है, पशुचारक के रूप में जीवन निर्वाह करते हैं, ठीक है, मतलब अधिकतर जनजातीय घुमक्कड़ ही होती है, पशुचारक ही, ठीक है, के रूप में जीवन निर्वाह करते हैं। अर्थव्यवस्था क्या होता है, पशुपालन इनकी अर्थव्यवस्था है। ये है मसाई, हमने नेट पे देखा था, तो ये मसाई जनजाति है, ठीक है, याद रखिएगा। क्रॉल क्या होता है, अब जैसे वहाँ पर क्या पढ़े थे, यहाँ पर मोंगुलस पढ़े थे, पेड़ों पर बनाई गई झोपड़ियाँ होती हैं पिग्मी लोगों की। अब यहाँ क्रॉल क्या होती है, मसाई जनजाति के रहने वाली झोपड़ी। तो क्रॉल और क्या पढ़ेंगे, मोंगुलस, दोनों में अंतर याद रखिएगा, ठीक है, नहीं तो दोनों में कंफ्यूज मत हो। अगर मैं क्रॉल कहूँ तो क्रॉल मसाई, का से क्रॉल, का से केन्या, का से मस, और मसाई। तो अगर केन्या पढ़ रहे हैं तो कराल पढ़ लीजिए, का से केन्या, का से क्रॉल पढ़ लीजिए, और केन्या में क्या रहती हैं, मसाई रहती हैं, बस इतना याद रख लीजिए, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। तो अभी मोंगुलस, पिग्मी, क्रॉल, मसाई, बस, ठीक है। अब चलते हैं यहाँ पर देखते हैं जूलू, ठीक है। जूलू कहाँ, अब देखिए जूलू यहाँ पर अफ्रीका में पाई जाती, दक्षिण अफ्रीका में, ठीक है। निवास स्थान इनका कहाँ है, दक्षिण अफ्रीका निवास स्थान है, ठीक है। अब देखिए एक युद्ध हुआ था ऐसा, मतलब देखिए किस कितना ऐसा कंटेंट कहाँ मिलेगा, इंडस इंसर्ट डलवाना, ठीक है, इंसर्ट डलवाना याद रखिएगा, मतलब नाम ही नहीं, इंसर्ट डलवाना है, ठीक है। युद्ध ये कब हुआ था, अठारह में हुआ था। ये किसके में, किसके में हुआ था, जूलू कबीले और अंग्रेजों में। जूलू अंपायर यहाँ होता था, या देखिए यहाँ पर आपको दिख रहा होगा जूलू अंपायर हुआ हुआ करता था, ठीक है। जूलू कबीले और अंग्रेजों के मध्य अठारह में इंसर्ट डलवाना का युद्ध हुआ था। तो ये नहीं पूछेगा, उतना नहीं पूछा गया है, ये बहुत बार पूछा गया है, ये very very most important question है। जूलू जनजाति कहाँ पाई जाती है, तो जूलू जनजाति कहाँ पाई जाती है, दक्षिण अफ्रीका में पाई जाती है। बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। जूलू कहाँ, हमने देखिए मैप में भी दिखा दिया है, आपको याद हो जाना चाहिए जब वहाँ पेपर में बैठिएगा। तो मैं जब बोल रहा हूँ जूजू जूलू जूलू बोल रहा हूँ तो मैप भी दिखा रहा हूँ, तो आपको याद होना है, क्लिक कर जाना चाहिए कि हाँ अफ्रीका के नीचे भाग में जूलू अंपायर हमने दिखाया था, अफ्रीका का दक्षिणी अफ्रीका, ठीक है, अफ्रीका महाद्वीप का दक्षिणी अफ्रीका देश, ठीक है, दक्षिण अफ्रीका एक अफ्रीका महाद्वीप का नीचे वाला एकदम दक्षिण में देश है, इस दक्षिण में है तो दक्षिणी अफ्रीका पड़ गया, ठीक है। मूलतः क्या है, खाद्यान्न उत्पादक, कृषि और पशुपालन इनका पेशा है, ठीक है। अब देखिए सकाई, अभी हमने क्या क्या पढ़ा, पिग्मी पढ़ा, पिग्मी में मोंगुलस पढ़ा, ठीक है, मोंगुलस क्या था, निवास स्थान था पेड़ों पर। मसाई पढ़ा, यहाँ भी पेड़ बना देंगे आप और वहाँ पर क्रॉल लिख देंगे, ठीक है। क्रॉल, क्रॉल क्या होता है, ये मसाई जनजाति की रहने वाली झोपड़ी, ठीक है। तो ये मतलब पेड़ पे रहते हैं या नीचे रहते हैं उससे नहीं मतलब है, सिर्फ आपको याद रखना क्रॉल क्या है, मसाई जनजाति की रहने वाली झोपड़ी है, ये याद रखेंगे। अब देखिए यहाँ पर जूलू याद रखेंगे। जूलू क्या रखें, दक्षिण अफ्रीका में, ठीक है। यहाँ पर यही सिर्फ याद करिए कि जूलू कहाँ, दक्षिण अफ्रीका में। अब देखिए सकाई देखते हैं। सकाई मला प्रायद्वीप व मलेशिया के वनों में आखेट के लिए फूंक नली का प्रयोग करते थे, ठीक है। ये कहाँ पे रहते हैं सकाई जनजाति, निवास स्थान कहाँ है, मलय प्रायद्वीप या मलेशिया के वनों में। अब मलय प्रायद्वीप कहाँ पे है, ये देखिए आपको यहाँ पर अपना प्यारा भारत दिख रहा है। प्यारा भारत के इधर देखिए ये बोर्नियो द्वीप, ठीक है, बोर्नियो द्वीप है, यहीं पर मलेशिया है आपका, ये ऊपर वाला दिख रहा है, ग्रीन वाला दिख रहा है, ये वाला, ये मलेशिया है, और यहीं छोटा सा ब्रुनेई है। तो ये एक बार यही क्वेश्चन बना था कि बोर्नियो में कितने देश आते हैं, तो बोर्नियो में तीन देश आते हैं। ये एक इंडोनेशिया वाइट वाला है और ग्रीन वाला आपको दिख जो रहा है, ये मैं दिखा देता हूँ, ये ग्रीन वाला जो दिख रहा है ये मलेशिया है, इधर भी मलेशिया है, ठीक है, ये मलेशिया इधर भी है, इधर भी है, और यह छोटा सा यहाँ ब्लैक कलर का दिख रहा होगा वो क्या है, ब्रुनेई है। तो ये तो अलग क्वेश्चन हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर ये पूछा गया है कि ये सकाई जनजाति कहाँ रहती है, तो ये मलेशिया में ही रहती है सकाई जनजाति। तो सकाई कहाँ रहती है, मलेशिया मलय प्रायद्वीप में रहती है। देखिए मलेशिया में ही ये रहती है। अब देखिए यहाँ पर बस इतना ही याद रखिएगा इसका स्थान कहाँ है। अब देखिए ये क्वेश्चन पूछा गया था आपका, यहूदी, यहूदी कहाँ पे पाए जाते हैं, टेडा और बेजा और लूर, ठीक है। तो इनके बारे में याद रखिएगा, यहूदी के बारे में तो ज़रूर याद रखिएगा क्योंकि यहूदी अभी क्या हुआ है, चर्चा में है, ठीक है, क्योंकि इजराइल जब चर्चा में है तो यहूदी भी चर्चा में रहेंगे। तो यहूदी कहाँ पे पाए जाते हैं, ठीक है, तो यहूदी कहाँ पे पाए जाते हैं, इजराइल में पाए जाते हैं। याद रखेंगे इजराइल में यहूदी जनजातियाँ पाई जाती हैं, मतलब ये बहुत मॉडर्न तरीके से ये रहते हैं। अगर आप कह सकते हैं जो यहूदी होते हैं, यहूदी लोग होते हैं, यहूदी लोग सबसे इनका जो माइंड होता है बहुत फास्ट होता है, ठीक है। आप एग्जाम्पल ले सकते हैं इजराइल का, किस प्रकार से नए नए इन्वेंशन कर देता है, ठीक है। तो यहूदी कहाँ, इजराइल में। टेडा कहाँ, लीबिया में टेडा रहते हैं, याद रखेंगे टेडा जनजाति लीबिया में रहते हैं। बेजा कहाँ रहता है, बेजा मिस्र में रहता है। लूर कहाँ रहता है, लूर ईरान में, ठीक है। तो यहूदी इजराइल में, टेडा लीबिया में, बेजा मिस्र में, लूर ईरान में, ठीक है, ये याद रखेंगे। अब देखिए एस्किमो, ठीक है, एस्किमो क्या है, एस्किमो से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है। एस्किमो से क्या बनेगा, एस्किमो कहाँ ये जनजातियाँ पाई जाती है, तो जो बर्फ़ वाला एरिया है जहाँ पर बर्फ़ पड़ती रहती है वहाँ पर ये एस्किमो जनजाति, अलास्का का एरिया देख सकते हैं, कनाडा का उत्तरी एरिया देख सकते हैं, ग्रीनलैंड का एरिया देख सकते हैं, या आप रूस का पूर्व एकदम उत्तरी वाला एरिया देख सकते हैं, वहाँ पर ये रहते हैं। तो अलास्का, ग्रीनलैंड, रूस, ये कनाडा, ग्रीनलैंड, रूस, ये सब कहाँ पर पाई जाती हैं, ये मंगोलॉइड प्रजाति की होती हैं। एस्किमो कौन सी होती हैं, मंगोलॉइड प्रजाति की होती हैं, ये भी याद रखेंगे। और ये कहाँ पाई जाती है, अभी इसके बारे में बहुत है। यहाँ मुख्य क्या है, शिकार है, मुख्य व्यवसाय क्या है, शिकार। अब यहाँ पर इतना बर्फ़ गिरता है, कौन कौन सी खेती हो पाएगी, इस बर्फ़ में कौन सी खेती होगी बताइए, तो शिकार तो मुख्य व्यवसाय होगा ही।
अब देखिए हारपुन क्या होता है। हारपुन नामक शस्त्र से शस्त्र शस्त्र जो होता है और कयाक नाव की मदद से मछलियों का शिकार करते हैं। जो कयाक होता है ये नाव होता है, एक सकरी नाव होता है, ठीक है। कयाक, अगर आपसे कोई पूछ ले कि कयाक क्या है, कयाक, ठीक है, तो शिकार करने की एक सकरी नाव होती है, पतली सी बनाई जाती है, ठीक है। अभी कयाक सुर्खियों में भी था किसी करंट में, ठीक है, ठीक है। तो कयाक नाव की मदद से मछलियों का शिकार करते हैं। अब इन्यूट क्या होता है, इग्लू क्या होता है और स्लेज क्या होता है, ये तीनों याद रखेगा, इनलुट, इग्लू और स्लेज, ठीक है। अगर मैं कहूँ इन्यूट क्या होता है तो एस्किमो प्रजाति का स्थानीय नाम इन्यूट कहलाता है। तो पेपर में आपके ऐसा दे सकता है कि इन्यूट कहाँ रहते हैं, तो इन्यूट कहाँ बताएंगे, कनाडा में बताएंगे, ग्रीनलैंड में बताएंगे, रूस में बनाए बताएंगे, उत्तरी रूस में बताएंगे, तो इन्यूट यहाँ रहते हैं, ठीक है। तो अगर आपसे पूछे कि इन्यूट कहाँ रहते हैं तो कनाडा, ग्रीनलैंड, ये भी क्वेश्चन पूछा गया है कि इन्यूट, तो एस्किमो प्रजाति का स्थानीय नाम को इन्यूट कहते हैं। अब इग्लू क्या होता है, इनके द्वारा बनाए गए बर्फ के घर, ये तो बचपन से ही आप पढ़ते आए होंगे कि इग्लू, ठीक है। ये देखिए ये जो बर्फ़ का घर है इसी को इग्लू कहते हैं, याद रखेंगे, इसी को क्या कहते हैं, इग्लू कहते हैं। ये बर्फ़ का है, ये ईंट का नहीं, आपको दिख रहा होगा ईंट ना, ये ईंट का नहीं, ये बर्फ़ का। अगर आप यहाँ पर ये ऐसे गिरेगा नहीं, ये मत सोचिएगा ये गिर जाएगा, ये यहाँ पर इतना टेम्परेचर कम होगा ये पिघलेगा ही नहीं, तो ऐसे ही रहता है, ठीक है। तो क्या होता है, ये इग्लू है, बर्फ़ का घर, ठीक है, यहीं पर ये रहते हैं। अब देखिए एस्किमो स्लेज क्या होता है, कुत्तों द्वारा खींची जाने वाली गाड़ी का प्रयोग। आप कई मूवियों में देखे होंगे, कई स्थान पर ये देखिए जो डॉग होते हैं इनके पीछे गाड़ी होती है, तो यही मतलब यहाँ दो ही हैं तो वहाँ कम से कम दस बारह कुत्ते होते हैं, वो क्या होते हैं, खींचते रहते हैं, ठीक है, और वो बहुत आसानी से चलते हैं, ठीक है। आप अगर ये सोचेंगे कि इनको कोई प्रॉब्लम होती होगी ये मतलब खींचने में, तो इनको कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये कुत्ते सोचते हैं, ये डॉग जो होते हैं ये सोचते हैं कि हमको इस्तेमाल किया जाए, क्योंकि ये जब चलते हैं ना इनके अंदर एक एनर्जी होती है, मतलब इनको थोड़ा सा अच्छा फील होता है इस बर्फ़ के मैदान में चलने में, ठीक है। जैसे ऊँट होता है उसको रेगिस्तान में चलने में कोई प्रॉब्लम नहीं होता, वैसे इस इन, इन सबको इस बर्फ़ में चलने में कोई प्रॉब्लम नहीं होता। तो इनके द्वारा जो गाड़ियाँ खींची जाती है उसको स्लेज कहते हैं। ये भी क्वेश्चन आ गया है कि कुत्तों द्वारा खींची जाने वाली गाड़ियाँ जो होती हैं उनको स्लेज कहते हैं। इन्यूट क्या होता है, एस्किमो प्रजाति का स्थानीय नाम होता है। इग्लू क्या होता है, इनके द्वारा बनाए गए बर्फ़ के घर को इग्लू कहते हैं, ठीक है।
इग्लू, इन्यूट क्या होता है, इनका नाम होता है। स्लेज क्या होता है, खींची जाने वाली गाड़ी। अब तीनों वर्ड याद रखेंगे, ठीक है। अब देखिए बुशमैन, बुशमैन के बारे में बहुत बार पूछा जाता है। बुशमैन याद आइए, कालाहारी याद आइए। बुशमैन या कालाहारी मरुस्थलीय क्षेत्र दक्षिण अफ्रीका, जिम्बाब्वे, स्ताविनी, बोत्सवाना, नामीबिया, मतलब ये वाला एरिया जितना पूरा आपको दिख रहा होगा यही है, ठीक है। बुशमैन, ये देखिए हमने यहाँ पर मैप भी लिया है ताकि आपको याद हो जाए। पिग्मी हमने पढ़ा दिया, यहाँ पर पिग्मी है, ठीक है। अभी हम आपको सबको रिवीजन भी करवा देंगे, कहाँ पर जो मैप होगा पूरे वर्ल्ड का उसमें दिखा भी देंगे कहाँ कौन से पाई जाएंगे, ताकि आपका एक बार रिवीजन भी हो जाए। अब देखिए ये आपको पता चल गया ये कहाँ पर पाई जाती है, इस एरिया में पाई जाती है। अब देखिए मुख्य व्यवसाय क्या है, आखेट शिकार करना, आखेट मतलब शिकार होता है। जंगली वनस्पति संग्रह सर्वभक्षी होते हैं, सर्व मतलब सब कुछ खा लेते हैं ये, ठीक है, ये जंगली वनस्पति संग्रह कहते हैं। अब देखिए दीमक जो होता है, आप देखे होंगे कहीं लकड़ियों में दीमक लग जाता है या कहीं पे लगा रहता है दीमक, तो क्या होता है, ये दीमक जो होता है इसको चावल के रूप में प्रयोग करते हैं बुशमैन। तो ये पूछा गया क्वेश्चन, दीमक को चावल के रूप में कौन सी जनजातियां प्रयोग करती हैं? तो दीमक को चावल के रूप में बुशमैन जनजातियां प्रयोग करती है, ठीक है। तो कौन सी जनजाति है? बुशमैन जनजाति प्रयोग करती हैं। अब देखिए सेमांग है, अभी हमने क्या पढ़ा था, सकाई पढ़ा था। सकाई यहाँ कहाँ गया, ये देखिए ये सकाई, सकाई कहाँ पढ़ा था, मलेशिया में। तो सकाई से और सेमांग दोनों एक साथ याद करिएगा, ठीक है। तो ये भी सेमांग कहाँ पाया जाता है, ये भी मलेशिया के मलय प्रायद्वीप में पाया जाता है। मलेशिया के ये मलय प्रायद्वीप है, ये देखिए यहाँ पर लिखा गया है सेमांग, ये देखिए कहाँ है ये सेमांग, ठीक है। तो निग्रेटो प्रजाति की जनजाति होती है, क्या निग्रेटो प्रजाति की, ठीक है। तो यहाँ लगभग निग्रेटो ही प्रजाति की जनजाति पाई जाती है। में निवास करने वाली जनजाति हैं, निग्रेटो प्रजाति के अंतर्गत आती हैं। वनों की उपज और आखेट पर जीवन इनका निर्भर होता है, मतलब वनों की उपज और शिकार पर ही इनका जीवन निर्भर होता है, ये याद रखेंगे। सेमांग और सकाई कहाँ पे पाया जाता है, मलेशिया में पाया जाता है। सेमांग सकाई दोनों याद रखेगा। अब देखिए पापुआन, पपुआ न्यू गिनी में, पपुआ न्यू गिनी द्वीप पर प्रशांत महासागर में स्थित होता है ये कौन सा, पपुआन, ठीक है, जो पपुआ ऑस्ट्रेलिया नहीं है, ऑस्ट्रेलिया के ऊपर जो पपुआ न्यू गिनी है, ठीक है, वहीं पर ये जनजातीय निवास के पशुपालन, कृषि, खूंखार प्रजाति के ये अंधविश्वासी लोग होते हैं, ठीक है, ये ठीक है। अब देखिए जिप्सी कहाँ पाया जाता है, उन्नीस सौ पंचानवे में आईएएस में जिप्सी भारत में पाई जाती है। उरांव गोंड भारत में, इसको पता ही होगा, लेकिन जिप्सी नहीं पता होगा तो जिप्सी याद रख लीजिए, जिप्सी भारत में पाई जाती है। उरांव गोंड पता होगा भारत में। अंगामी, ये 2019 में UPPCS 2019 का क्वेश्चन है, अंगामी नागालैंड में पाई जाती हैं जनजातीय, ठीक है। अंगामी कहाँ, नागालैंड में। अब देखिए यूपिक, कौन सा याद रखेंगे? यूपिक, ठीक है, यूपिक जनजाति ये इंपॉर्टेंट है, ये भी याद रखिए। यूपिक निवास यू पूर्वी रूस और पश्चिमी अलास्का है, ठीक है। कहाँ पर? जो आपका एरिया रूस वाला कमचटका के ऊपर वाला एरिया है वही एरिया, ठीक है। तो पूर्वी रूस और पश्चिमी वहाँ पर ये यूपिक जनजाति पाई जाती हैं क्षेत्रों में निवास, ठीक है। स्लेज कुत्तों द्वारा खींचे जाने वाली गाड़ी का प्रयोग ये सब भी करते हैं क्योंकि बर्फ़ वहाँ भी है, ठीक है। तो क्या है, पूर्वी रूस पश्चिमी अलास्का का क्षेत्र, कुत्तों द्वारा स्लेज अगर आ जाए तो कुत्तों द्वारा खींची जाने वाली गाड़ी, बस इतना, इससे ज़्यादा याद मत करिए, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर क्या है, बद्दू या बैडोइन। देखिए मैं बैडोइन भी क्यों लिख दिया और बद्दू, क्योंकि एक बार क्वेश्चन आपके पेपर में आ गया था कि बैडोइन कहाँ की जनजाति है, ठीक है। तो बद्दू बैडोइन, तो बद्दू बैडोइन, अगर बद्दू आप पढ़ के गए हैं बैडोइन दे दिया तब कंफ्यूज हो जाएंगे, इसीलिए मैं दोनों ही लिख दिया, ठीक है। अब देखिए बद्दू क्या होता है, अरब के मरुस्थल में मुख्यतः सऊदी अरब क्षेत्र में के उत्तरी भाग में निवास करने वाली जनजाति है। कहाँ पर? अरब के मरुस्थल में मुख्यतः, अगर अब जैसे मैं कह दिया कहाँ पे अरब के मरुस्थल, तो आप कह दीजिए मुख्यतः ये कहाँ पर, सऊदी अरब में निवास करने वाली, उत्तरी भाग में निवास करने वाली जनजाति होती है बद्दू। कबीले के रूप में चलवासी जीवन व्यतीत करते हैं। आर्मीनाइड और भूमध्य सागरीय कर्कसाइड प्रजातियों के मिश्रण से संबंधित होते हैं, ये याद रखेंगे, ठीक है। बद्दू के बारे में इतना याद रखेंगे। अब देखिए बोरा के बारे में क्या याद रखें, पश्चिम अमेजन बेसिन है, ठीक है। ये जो पश्चिम पश्चिम एरिया है, Amazon basin Brazil, Peru, Colombia के सीमांत क्षेत्रों में निवास करते हैं। ब्राजील, पेरू, कोलंबिया के सीमांत क्षेत्रों में बोरा जनजाति निवास करती है। आदिम कृषक के जीवन आदिम कृषक के रूप में जीवन यापन करते हैं। कौन से? बोरा जनजाति। लड़ाकू तथा निर्दयी स्वभाव के होते हैं। कौन सी? बोरा जनजाति, ठीक है। तो बोरा जनजाति क्या होते हैं? लड़ाकू तथा निर्दयी स्वभाव के होते हैं, आदिम कृषि जीवन निर्वाह करते हैं। ब्राजील, पेरू, कोलंबिया, ये देखिए आप इस साइड देख सकते हैं, ये देखिए कोलंबिया हो गया, ये ब्राज़ील का एरिया हो गया, ठीक है, पेरू हो गया, ठीक है। तो ब्राज़ील, पेरू और कोलंबिया, देखिए यहाँ पर ये भी बना है, आपको इससे पता चल जाएगा, ठीक है। एक बार क्वेश्चन आपके पेपर में पूछा गया था, यहीं बता दे रहा हूँ कि पेरू वेनेजुएला के साथ बॉर्डर शेयर करता है कि नहीं, तो पेरू वेनेजुएला के साथ बॉर्डर शेयर नहीं करता, न इक्वाडोर वेनेजुएला के साथ बॉर्डर शेयर करता है। ये दोनों याद रखिएगा फैक्ट। क्या फैक्ट याद रखेंगे? क्योंकि इक्वाडोर भी वेनेजुएला के साथ बॉर्डर शेयर नहीं करता है, पेरू भी इक्वाडोर के साथ बॉर्डर, पेरू भी वेनेजुएला के साथ बॉर्डर शेयर नहीं करता है। तो ये दोनों कंट्री हैं वेनेजुएला के साथ बॉर्डर शेयर नहीं करता। ये क्वेश्चन पूछा गया था तभी मैं यहाँ पर बता दिया, ठीक है। अब देखिए ये इतना याद रखेंगे। बोरा जनजाति यहीं पर पाई जाती है, खूंखार जनजाति होती है, ठीक है, लड़ाकू प्रवृत्ति के। खिरगिज कहाँ पाए जाते हैं? निवास पामीर पठार या तियानशान पर्वतमाला के क्षेत्र में पड़ पाया जाता है। ये कौन सा? खिरगीज, ठीक है। अब देखिए ऋतु प्रवास और पशुचारक चलवासी करते हैं, तो ऋतु प्रवास के बारे में अभी हम आगे, तो इसलिए मैं बता दिया था डेफिनेशन ताकि आगे आए तो आपको बताना ना पड़े बार बार। तो ये ऋतु प्रवास करती हैं और पशुचारक चलवासी ये होते हैं, ठीक है। खिरगीज इनका बारे में याद रखिएगा, पामीर पठार तियनसान पर्वतमाला के क्षेत्र में। अस्थायी निवास हेतु गोलाकार तंबू युर्त का प्रयोग करते हैं। तो युर्त क्या होता है ये भी क्वेश्चन पूछ सकता है कि युर्त क्या होता है, तो ये बता देंगे गोलाकार तंबू जो होता है उसी को युर्त कहते हैं, ठीक है, बस। अब देखिए यूनियाक परिवहन हेतु जो नाव होता है उसको कहते हैं कयाक, शिकार हेतु सकरी नाव। यूनियाक और कयाक दो चीज़ें होती हैं, अगर यूनियाक पूछे तो परिवहन हेतु नाव होती है उसको यूनियाक कहते हैं। कयाक क्या होता है? शिकारी हेतु सकरी नाव होती है उसको कयाक कहा जाता है, ठीक है, तो ये याद रखिए। अब देखिए सामी जनजाति क्या होती है, सम सामी जनजाति ये कहाँ पाई जाती है? तो सामी जनजाति क्या हो तो होता है, अन्य नाम इसको लैब्स जनजाति बोला जाता है। आपके पेपर में लैब्स के नाम से ज़्यादा पेपर में पूछा गया है सामी को, ठीक है, कि आप सामी याद करके जाएंगे, लैब्स आ गया तब कंफ्यूज हो, दोनों ही याद रखें, सामी इसको, इसको लैब्स है, ठीक है। मुख्य रूप से उत्तरी नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड, रूस के को, कोला प्रायद्वीप, ठीक है, में निवास करती है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा कहाँ पर, ये स्कैंडिनेवियन जो कंट्री है वहाँ पर सामी जनजाति या लैब्स जनजातियाँ निवास करती हैं। स्कैंडिनेवियन कंट्री ये वाला कंट्री, ठीक है, ये स्कैंडिनेवियन कंट्री कहलाती हैं। तो नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड, कोला, रूस का कोला प्रायद्वीप, यहाँ पर निवास करती हैं सामी जनजाति या लैब्स जनजाति, लैब्स याद करिए, ठीक है। अब देखिए, अब एक बार हम क्या कर दें करते हैं, देखते हैं कौन सी जनजाति कहाँ निवास करती हैं। अब देखिए यहाँ पर इसीलिए हम पूरा मैप में ले लिए हैं ताकि आपको पूरी तरह से याद हो जाए। तो यहाँ पर देखते हैं, पहला देखते हैं यहाँ पर। अब मैं कहूँ अगर बुशमैन, तो बुश बुशमैन कहाँ पर निवास करती है? तो ये कालाहारी मरुस्थल है, ठीक है, यहीं पर बहुत बार पूछा गया है बुशमैन कहाँ पर, कालाहारी मरुस्थल। जूलू कहाँ है? दक्षिण अफ्रीका में निवास करती है, ठीक है। बंतु, ठीक है, याद रखिएगा, पूर्वी मध्य एवं दक्षिण अफ्रीका में निवास करती है बंतु। एक बेद्दा याद रखिएगा, बेद्दा कहाँ निवास करती है? तो बेद्दा कहाँ पे निवास करती है? तो बेद्दा श्रीलंका में निवास करती है, बेद्दा जनजाति। ये तो हो गया श्रीलंका में। एक बद्दू होता है, तो बेद्दा बद्दू में कंफ्यूज ना हो जाएगा। अगर बद्दू आपसे पूछे, बेद्दा और बद्दू, बद्दू कहाँ पे निवास करता है? तो ये सहारा मतलब अरब मरुस्थल में, अरब मरुस्थल में कहाँ? मेनली उत्तरी सऊदी अरब में, उत्तरी सऊदी अरब में, नॉर्थ सऊदी अरबिया में बद्दू निवास करती है। और बेद्दा अगर पूछे तब श्रीलंका में, दोनों अलग अलग है, बेद्दा श्रीलंका में, बद्दू अरब मरुस्थल में, ठीक है। और बंतू ये पूर्व मध्य एरिया, मध्य दक्षिण अफ्रीका में, पूर्वी मध्य दक्षिण अफ्रीका में, जुलू दक्षिण अफ्रीका में, बुशमैन कहाँ पे, ये तंजा, ये यहाँ कालाहारी मरुस्थल में, ठीक है। तो ये याद रखिए। अब देखिए मओरी जनजाति, मओरी जनजाति उनके बारे में कहानी है, बहुत ही प्रसिद्ध कहानी, आप यूट्यूब पे देखिएगा मओरी जनजाति के बारे में। तो ये न्यूजीलैंड में, न्यूजीलैंड में मओरी जनजाति निवास करती है। पापुआ, पापुआन, ठीक है, पापुआन, तो पापुआन पपुआ न्यू गिनी में, अभी हमने बताया पापुआन पपुआ न्यू गिनी में। सेमांग सकाई, सेमांग हुआ, सकाई हुआ, ये सब कहाँ निवास करते हैं, तो ये सब ये मलेशिया, मलय प्रायद्वीप में, ठीक है। जापान में एनू, ठीक है, ये याद रखेंगे कहाँ पर, जापान में एनू जनजाति निवास करती है। जापान में क्या, एनू, खिरगीज पामीर के पठार में, खिरगीज पा, पामीर के पठार में, कोरियाक, अब देखिए यही पूछा गया था कोरियाक, तो ये कमचटका के पास रूस में, ठीक है, रूस में कमचटका के पास कोरियाक जनजाति है। युकागिर उत्तर पूर्वी साइबेरिया, यूपी यहीं पूर्व, पूर्वी उत्तर पूर्वी ये रूस में, ठीक है, तो ये याद रखिए। अब देखिए दोनों लिख दिया हूँ, लैब से भी लिख दिया हूँ, सामी भी लिख दिया हूँ, दोनों एस्कैंडिनेवियन कंट्री में पाई जाती हैं, स्वीडन, फिनलैंड, नॉर्वे, ये, ये सब इस एरिया में, लैब से चाहे सामी पूछे दोनों, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर हमने स्किमो भी लिख दिया है, इन्यूट भी लिया, दोनों लिखा हूँ इसीलिए ताकि आपको याद रहे, ठीक है। दोनों मतलब क्या क्वेश्चन बना सकता है एक बार, मैं इसलिए दोनों क्योंकि लैब से भी पूछा है, सामी भी पूछा है, इन्यूट भी पूछा है, स्किमो भी पूछा है। तो इन्यूट स्किमो प्रजाति, ठीक है, इन्यूट ये देखिए कनाडा में यहाँ पर है, ये यहाँ पर स्किमो, तो ये मतलब एरिया जो ये वाला एरिया है यहीं पर इन्यूट पाई जाती है। तो एक बार क्वेश्चन पूछा गया था कनाडा में कौन सी जनजाति, तो इन्यूट वहाँ ऑप्शन दिया था, इन्यूट आप लगाएंगे, ठीक है। ग्रीनलैंड में इन्यूट, ठीक है, स्किमो, ठीक है, स्किमो से बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया था, स्किमो कहाँ पाई जाती है, स्किमो, ठीक है। अब देखिए मध्य अमेरिका में माया, ठीक है, मध्य अमेरिका में कौन से माया जनजाति, माया मतलब लोग निवास करते हैं, ठीक है। अब देखिए रेड इंडियन, ये नॉर्थ अमेरिका में रेड इंडियन। अब देखिए मयाज ग्वाटेमाला में, ये देखिए ये मिडिल मतलब एरिया है इसके मध्य America, north America south America के बीच में, जहाँ पनामा वो शहर है, मतलब पनामा देश है, यहीं पर, यहाँ ग्वाटेमाला एक शहर है, ठीक है, वो मतलब एक देश है। ग्वाटेमाला में मयाज पाया जाता है, क्या मयाज ग्वाटेमाला माला में, ठीक है। जनजाति बोरो, ठीक है, बोरो हमने पढ़ा था, बोरो कहाँ पर, बोरो ये आपका ये वाला एरिया है, ठीक है, चाहे पेरू का है, इक्वाडोर का है, ठीक है, या कोलंबिया का है, ठीक है। यहाँ पर क्या पाया जाता है, या ब्राज़ील का अमेजन बेसिन का है, यहाँ बोरो पाया जाता है। बर्बर मोरक्को में, मोरक्को बर्बर 2000 यूपीपी से 2010 में क्वेश्चन आया था, बर्बर कहाँ पाया जाता है, तो ये मोरक्को में पाई जाती है जनजाति बर्बर, ठीक है। और कुछ तो छूटा नहीं है, एक बार फिर आप देख लीजिएगा कौन कहाँ पाई जाती है, हमने लिख भी दिया है। इन्यूट चाहे पूछे कनाडा में बताइए, चाहे एस्किमो पूछे ग्रीनलैंड में बताइए, इनके घर को इग्लू कहते हैं, ठीक है। और या लैब्स या सामी पूछे स्कैंडिनेवियन कंट्री तो यह याद रखेंगे। बस यहाँ पर देखिए आपका रिवीजन भी हो गया। माओरी न्यूजीलैंड में पढ़ी पढ़िएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है माओरी, ठीक है। अब देखते हैं यहाँ पर ये भी क्वेश्चन कहाँ पर 2014 में मेंस में आया है। पूर्व मध्य पूर्वी यूरोप अल्पाइन प्रदेश में, पश्चिमी मध्य एशिया में क्या अल्प, ये अल्पाइन के लोग मतलब अल्पाइन प्रजाति के लोग पाए जाते हैं। मध्य पूर्वी यूरोप और पश्चिमी मध्य अफ्रीका में कांगो बेसिन में पिग्मी जनजाति पाई जाती है। यहाँ पर जनजाति लिख देते हैं ताकि आप कन्फ्यूज, ठीक है। कालाहारी में बुशमैन पाए जाते हैं, कालाहारी में बुशमैन, स्कैंडिनेवियन में नॉर्डिक, ठीक है, नॉर्डिक मतलब स्कैंडिनेवियन कंट्री में नॉर्डिक, चाहे सामी हो चाहे लैब्स हो। दक्षिण पूर्व एशिया में निग्रेटो, ठीक है, नॉर्डिक और निग्रेटो दोनों अंतर है। अगर दक्षिण पूर्व एशिया में कहे तो निग्रेटो, जैसे हम अभी क्या बताएं, सकाई बताए थे, सकाई बताए थे, सेमांग बताए थे, तो वो निग्रेटो है। तो वही दक्षिण पूर्व एशिया ही कंट्री है ना। दक्षिण पूर्व एशिया में कौन कंट्री है आपका, म्यांमार ही है। तो वो क्या है, एक जो सकाई हुआ चाहे सेमांग हुआ, ये निग्रेटो प्रजाति की प्रजातियाँ होती हैं, ठीक है। स्कैंडिनेवियन में नॉर्डिक, ठीक है, नॉर्डिक देश नहीं बोला जाता कि नॉर्डिक देश है वो, तो इसीलिए इसी से पड़ गया। अब देखिए उत्तरी अमेरिका के मूल निवासी मंगोलॉइड वर्ग से संबंधित हैं। उत्तरी अमेरिका के मूल निवासी किस वर्ग से संबंधित है, मंगोलॉइड वर्ग से संबंधित है, ये याद रखिए। अब देखिए यहाँ पर रूस में कोरियाक, ठीक है, बोर्नियो में पुनान पाए जाते हैं, पुनान जनजाति, अरब मरुस्थल में रुवाला जनजाति और स्वीडन और फिनलैंड में लैब्स, ठीक है। अब देखिए यही 2021 में क्वेश्चन आया हुआ था, इसीलिए मैं कहता हूँ कोई भी क्वेश्चन आपके पेपर यहाँ पर Pdf में जो भी रहेगा वो आया हुआ क्वेश्चन रहेगा। हाँ टफ भले रहेगा लेकिन मैं वो टफ चीज़ें ही बताऊँगा, ठीक है। व्यू आए ना आए डजेंट मैटर, ठीक है। मेनली आप, मेरा काम है कि आपको एक अच्छा जेन्युइन कंटेंट प्रोवाइड करना, ठीक है। ये नहीं कि मैं सिंपल पढ़ा दूं आपको, इसके बाद व्यू ढेर सारा आ जाए उसमें आपका कोई फ़ायदा ना हो, सब फ़ायदा हमको ही हो जाए। हमको फ़ायदा नहीं चाहिए, आपका सिलेक्शन चाहिए, सिर्फ आप सिलेक्शन ले लीजिए बस, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर क्या है, रूस, कोरिया, बोर्नियो, पुनान, ठीक है, अरब मरुस्थल में रुवाला, ठीक है, स्वीडन या फिनलैंड में लैब्स पाई जाती है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर क्या है, ये एक डेफिनेशन है, ठीक है। जैविक समुदायों के भीतर समुदायों में बने रहने के लिए बड़ी संख्या में अन्य प्रजातियों की क्षमता निर्धारित करने के लिए कुछ महत्वपूर्ण प्रजातियां महत्वपूर्ण हैं। वो क्या कहलाती हैं, की स्टोन प्रजातियां कहलाती हैं। जैसे बहुत सी सारी प्रजातियां इस ऐसी होती हैं जो जैविक क्रियाओं को चालू रखने में बहुत ही इम्पोर्टेंट रोल मतलब देती हैं, ठीक है। तो वो कौन सी होती हैं, वही क्या कहलाती हैं, की स्टोन प्रजातियाँ कहती हैं। ये, ये कब आया था, आई एस 2000 में क्वेश्चन आया है। देखिए I S P C S का क्वेश्चन कुछ नहीं छोड़ता मैं, ठीक है। तो इतना आपके कितना हो गया, ये जितना अभी हमने बताया ये आपके जनजातियों से। अब अगर इतना जनजातियों के बारे में आप पढ़ लेंगे तो आपका एक नंबर, एक मतलब एक क्वेश्चन है कन्फर्म सही होगा, इससे ज़्यादा पूछने वाला नहीं है। आपके पेपर दे के आइएगा, इसी Pdf से आपको क्वेश्चन मिल जाएगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर लैंग्वेज देखते हैं। लैंग्वेज ये पूछा गया था, मतलब बहुत बार पूछा जाता है कि कौन सा लैंग्वेज सबसे ज़्यादा, तो पहले जब क्वेश्चन पूछा गया था तब उस समय मंदारिन सबसे ज़्यादा बोला जाता था, लेकिन अगर प्रेजेंट टाइम की बात करें तो प्रेजेंट टाइम में अंग्रेजी भाषा सबसे ज़्यादा बोली जाती है। क्योंकि पहले क्या होता, कैसे अंग्रेजी फर्स्ट पे आ गई, मंदारिन सेकंड पे आ गई, इसके भी पीछे रीज़न है क्योंकि हमारे इंडिया में ही इतनी जनसंख्या है, अब आधे लोग इंग्लिश ही बोल रहे हैं, ठीक है। जो इंग्लिश बोल रहे हैं तो ऐसे भी इंग्लिश का मतलब मंदारिन पीछे छूट गई, इंग्लिश आगे आ गया, ठीक है। इंडिया का भी इसमें रोल है, ठीक है। अब देखिए अंग्रेजी एक दशमलव पाँच बिलियन, मंदारिन एक दशमलव एक बिलियन। जब क्वेश्चन पूछा गया था आपके पेपर में तो उसमें मंदारिन, आप घटना चक्र देखेंगे, मंदारिन उसमें पहला ऑप्शन लगाया, लगाया गया है आंसर सही में, ठीक है। लेकिन आप क्या अभी प्रेजेंट टाइम में इंग्लिश सबसे ज़्यादा लोग बोलते हैं, मंदारिन कम बोलते हैं, ठीक है। उससे तीसरे नंबर पे हमारी हिंदी भाषा है, छः सौ दो दशमलव दो मिलियन लोग बोलते हैं। तो हिंदी भाषा का ये पूरा याद ही भी रखिएगा, आपकी भाषा है, ठीक है। तो हिंदी छः सौ दो दशमलव मिलियन लोग बोलते हैं। इसके बाद स्पेनिश, स्पेनिश को हमने पीछे छोड़ दिया, फ्रेंच को भी पीछे छोड़ दिया, फ्रेंच को बहुत ही पीछे छोड़ दिया है। अरबी, ये भी, बंगाली, देखिए बंगाली हमारा भी एक लैंग्वेज इसी में टॉप टेन में ही शामिल है, ठीक है। हिंदी भी और बंगाली भी, देखिए दो लैंग्वेज यहाँ पर शामिल है। पुर्तगीज, ठीक है, रसियन, ठीक है, और उर्दू, ठीक है। तो ये याद रखेंगे कौन, तो आगे का तीन चार याद रखिएगा। सबसे ज़्यादा अंग्रेजी बोली जाती है, फिर मंदारिन, फिर हिंदी, तीन तो याद ही रख लीजिए। पहले अंग्रेजी, मंदारिन जिसको चीनी भाषा कहते हैं, इसके बाद हिंदी, स्पेनिश, फ्रेंच, ठीक है। तो इतना तो याद ही रख लीजिए। अब देखिए एस्पेरांटो क्या होता है, एस्पेरांटो क्या होता है, विश्व भाषा के रूप में कार्य करने के लिए बनाई गई एक कृत्रिम भाषा। उन्नीस सौ बानवे में उस समय सुर्खियों में रहा हो, ये मत उतना मत दिमाग इस पर लगाइएगा, उस समय कोई सुर्खियों में रहा होगा, उसी से रिलेटेड पूछ लिया गया कि विश्व भाषा के रूप में कार्य करने के लिए बनाई गई एक कृत्रिम भाषा एस्पेरांटो थी, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर स्पेनिश में, स्पेनिश वर्ड भाषा कहाँ बोली जाती है, चिली, कोलंबिया और क्यूबा में बोली जाती है। कहाँ पर? चिली, कोलंबिया, क्यूबा में स्पेनिश लैंग्वेज बोली जाती है। I S दो हज़ार पाँच का क्वेश्चन ये आया हुआ था। अब देखिए आप ये भी बहुत मतलब सोचेंगे कि सिंगापुर में तमिल भाषा बोली जाती है। हाँ, सिंगापुर की आधिकारिक भाषा तमिल है। दो चीज़ें आधिकारिक भाषा है, चाइनीज, अंग्रेजी और तमिल, तीनों आधिकारिक भाषा है, ठीक है। जैसे हमारे यहाँ हिंदी, इंग्लिश, ये सब आधिकारिक भाषाएं होती हैं, बोली जाती हैं, ठीक है। तो मतलब आधिकारिक भाषा क्या है, जिसमें लगभग काम होते हैं, सरकारी गवर्नमेंट काम जो होते हैं वही। तो हमारे यहाँ क्या है, यहाँ तमिल में क्या है, ये वो सॉरी सिंगापुर में, सिंगापुर में तमिल है, चाइनीज है और अंग्रेजी, ये तीनों क्या है, आधिकारिक भाषा है। सोचिए हमारे यहाँ का भाषा क्या है, सिंगापुर में एक आधिकारिक भाषा है, ठीक है। तो आपसे ये क्वेश्चन पूछा गया था कि सिंगापुर की आधिकारिक भाषा क्या है, तो उसमें ऑप्शन दिया था तमिल, ठीक है। तो या, या शायद ऐसा क्वेश्चन पूछा था, तमिल कहाँ की आधिकारिक भाषा है, तो तमिल कहाँ की आधिकारिक भाषा है, देश वहाँ दे देगा तो आप सिंगापुर लगाएंगे, ठीक है। और देखिए डेनिश डेनमार्क, ठीक है, याद रखिए Danish Denmark, Dutch Netherland, Mandarin चीन, ठीक है, बहासा इंडोनेशिया में। तो बहासा कहाँ बोली जाती है, इंडोनेशिया। आर ओ आर दो हज़ार इक्कीस में क्वेश्चन आया है। तो डच तो ये भी पता होगा आपको, डेनिश डेनमार्क पता होगा, मंदारिन चीन में, बहासा सिर्फ याद करना है इंडोनेशिया में, और आपका सही हो जाएगा, ठीक है। बस इतना ही था आज की बस। मैं देखिए दो दो लेक्चर ला रहा हूँ, लेकिन मैं कम कंटेंट से कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करूँगा, ठीक है। चाहे मुझे दो लेक्चर एक दिन में अपलोड करना पड़े, मैं अपलोड करूँगा, लेकिन कंटेंट आपका वही रहेगा, जेन्युइन रहेगा, जो पेपर में आने वाले रहेंगे, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। अपना ख्याल रखिएगा, प्लीज़ इस वीडियो को शेयर, लाइक, सब्सक्राइब आप करिएगा। आप ही सबके भरोसे मैं ये सब वीडियो बनाता हूँ, क्योंकि मुझे विश्वास है आप सब ज़रूर करेंगे, ठीक है। तो धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।